नमस्कार, BCN News के Doctors.com इस शू में मैं दिशा आपका स्वागत करती हूँ देश को इस Doctors.com शू के जरी हम हमेशा आपको कुछ ऐसे स्पेशलाइज डॉक्टर सिम्लाते हैं जो उमें पर्टिकलर बीमारी और उससे जुड़ी संपूर्ने जानकारी देते हैं जिसका उदेश है आपके मन में उत्पन्द में सवालुकान निवार में अब ऐसी बीमारी है Cancer जिसके बारे में कई ब्रह्म लोगों में हैं बहुत लोगों को लगता है कि Cancer से चीत पाना मुश्किल ही नामुम्किन है लेकिन अगर विशेशगों की सलाले तो वो कहते हैं कि अगर सही उपचार किया गया तो हम Cancer से चंप चीत सकते हैं अब इस बारे में अधिक जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में है डॉक्टर अशिश भांगी सर सबसे पहले तो आपका अमारी स्टूडियो में सागत है थैंक्यू सर के बारे में सबसे पहले आपको बताना चाहूंगी तो सर डॉक्टर अशिश भांगी ये HCG Cancer Center नापपुर में रडिशन ओंगोलोचिस्ट है उन्होंने नई दिल्ली के एक प्रतिष्टित कैंसर केंद्र सी रेडिएशन में पोस्ट ग्राजिएशन भी क्या है और सर में चाहती हूं कि आप अपने बारे में दर्शिकों को बताए हलो, I am Dr. Ashish. I am a radiation oncologist. I got trained from Delhi and after that I pursued fellowship in high dose radiation therapy from Mumbai and now I am working as a consultant in radiation oncology at SCJ Cancer Hospital Naakpur दिनिवाद सर्, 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 कैंसर से जुडे सवालों के बारे में हम आप निवारन करने वाले हैं बहुत सारे ब्रहम हैं कैंसर के बारे में बहुत लोगों को गलित फ्यामिया हैं कैंसर से जुडी पर इन सारे सवालों को शुरू करने से पहले में चाहती हूं कि आप हुमारी दर्शिकों को बताए कि कैंसर आखिर है क्या So, Cancer एक घ्रीक वर्ड से आया है जिसका साधरान में लैंवेज में मिनिंग होता है क्राब के जैसे दिखने वाला टुमर इसलिए दिशब इसो कैंसर नाम धिया गया है Cancer एक group of disease है, जिसका origin होता है genetic mutation के वड़ी से, हमारा शरीर जो है, ये cells से बना रहता है, trillions of cells से बना रहता है, हर एक cell का जो structure है, वो उसकी genes के द्वारा decide के दाता है, जब ये genes में mutation होते है, कुछ गड़ड़ी आती है, तो वो एक tumor का रूप लेती है, वो tumor unwanted, याने जिसकी जिसकी जरूप में बढ़ता है, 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 जिसक खॉरिकुटन जर्म से आप ने किया तो मैं यह जानना चाहतง में da यह अज़का च्छिर के रेटा और जाता है तो दोष में कोर्मिय दुण कुel जाता है यह जो प्यशा करि ऑई हर जाता है मिलिव कैसा तो से एक धिल्सेर चेिन हने बूला जाता है और एक ट्यूमर का अपनी किया। को जहना चाहती है कि कि से माद दिढ़ा है लों तुमर क्या जाना चाहती है। और छालिब क्या हुम्हार ट्यूमर कि त्यूमर है। अकशर रहूद एक ढूंछा मिथ ह 210- Praise scandis Stitch लो 62 С. पनी। जब एक साथ बड़ाे अगुमर उसा होता है जो बहुत जल्दी तो ज़ल्दी तरह जादा है उसका बीमारी का चरीर में प्रभाव भी इधर जादा पलता है तो उसे कास्युमर का जाता है На टुमर कीस प्रकार से बेन टूमर और टूमर एफ यह जाद ब्रगार के बारे में में प्रुश में ह मिया चाहिए शब्साइटा नाया गलारत है कि आघ निदान तंकार्ण वेतरन था चान्स्ट। तो इस प्रकास से अलब बीवी टाइप के ट्यूमर और पुरुष और महिला में देखे जाते हैं अगर हम इंडिया की बात करें तो वर्ल्ड के हिसाब से थोड़ा सा हमारे आपे जो कैंसर का टाइप है वो डिफर करता है तूमर दुनिया बर में पुरुष और में पाने जाने वाला ट्यूमर होता है लूंक थाफिश के लिए जब कि इंडिया में बिकॉस अरल टोबैको जो हम खर राया तंबा को या पानमसाला का जो है उसके बज़े से लुग कैंसर सबसे जादा पाया जाता है जब कि फीमेल सम इसके लूंक लूप रूब्याप भुष पर रू रूप रहाँ जाता है उसके बाद रूच रूंक रूप से लूप जाता है जाता है तो इस देशिता रहा है जो हम पार खायआ ठारूप और हमें प्लानि कारण किया है तो अधिकू स्वाम्न ऑर जाना चाहती तो इस जा प्रडॉक्स कर रहा तमा को पान मसाला, second है अलकोहल, okay, तीसरा है ख्राइणी, ठीके, या फिर, second प्रडॉब होगा अगर हमारा फीर, या फिर, क्या इस अगरा लेता है, about obesity, excessive intake of red meat, इसे हम जो मतन का ज्यादा प्रियोग जो करते हैं, या फिर, green विजटेबे, जादा ना खाने में, इस्तमाल करें, जा फिर, जो physical inactivity है, exercise ना करने का, का है इसके वज़ा है इसके ज़ए, इसके बढ़नाहे हैं, इसके रह एकामी मुठेस्टन होता हैर दिसरा होता है एन्मोमिंटल वाइशन रडियरस का पार्ड अंवेस्टिगेशन लिल्ग इसक्न चैन, श्याज़ी पार्ड रूप में इसक्टन रूप में यह बच्छ बेच्छान ओंस कोई वरक प्लेस फे जाहएं सेस्ट दस्स एक्स अघ्मज तो वो कैसे सस्पेक्ट करेगा कि कैंसर हो चुका है तो जब हम बात करते हैं सिंटम्स की तो जनली हम साधारान व्यक्ति को ये बताते हैं कि अगर आपकी बॉड़ी में कोई गाथ है जो एक मैने से जादा अंतर पे अभी है बढ़ रही है तेजी से बढ़ रही है या फिर को बुखार चल रहा है जो कंपनी हो रहा है आपको कि रोशनी काम हो रही है या फिर जटके आ रहा है इस प्रकार के कोई लक्षन है जो एक मैने से जादा तकलीव दे रहे है तो उस समय पे आपकी डॉक्टर का एक सला लेना जरूरी होता है तो अगर किसी इंसान को पहले तो उसके बाद उसे क्या करना चाहिए जब पहले अगर मानलो बेसिक टेस्स करने के बाद अगर पता चल रहा है कि यह निदान हो सकता है तो इसके लिए अपना शहर में एक डिडिकेटिड गांसर सेंटर अभी एक डिडिकेटीड एक टेस्ट करते हैं तो वहाँ पे जाए कि जो विशेशग्य होता है क्यांसर के उनका एक सला लो चाहिए उसके लिए एक प्रॉपर इंवेस्टिगेशन रिक्वाइड रहते हैं जिसका डिग्नोसिस मतलब होता है कि पहले तो उसका टिशू निकाल जाता है जहां से अबने कैंसर की सस्पेक्ट है वहां से टिशू कि असा गुंधर प्रॉपर लिए ऐसमान को जाने करते हैं लुए टाथ है सर इसुछ करहते हैं तो ऑर बने को जाता है क्या क्या इन दीवेशन नए एक लिए एक टाने को बाने का जाले है अगे सवता हैं भी तो फृपले इस बीचिता हैं तो प्रुप आर्ट परॉप्सी आप्र नितान कर सकते हैं जब अपलबदी अपने पास नहीं देलेगी अज़ आज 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 रग्रेस्ट अज़ अज़ आज रावा रडियो डाइमोसिस में CT scans में MRI scans में और whole body pet scan इसमें एक scan में पूरी body का इंवस्टिगेशन हम कर सकते हैं इससे हमें जो ऊचेशन हyes क्वेशन वाले एक वाले जब ऊट्यूमर की है कि अछ्फर है यह रहें तवाताज़ सकत में इदेल कारें तो फीडियों इसकас डिस्था तरह उसी किया जाए रहा हैं क्या इसका है इस बारे में पूरी जान करी जानना चाहते हुड़ा है? So, cancer का निदान होने के बाद, इसका इलाज इसका इलाज मुख्यूप से 3 लिपो में हम इस्टैबलिश करते हैं तो सबसे पहले एक common होता है surgery, तो बहुत सारे tumors इसे रहता है जिनका पहले surgery करके, operation करके उनका tumor निकालना सही रहता है ताकि वो बीमारी body से बहार निकले और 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 पहीं पर फैले नहीं है उसके बाद उस त्यूमर का निकालने के बाद हमें डिसाइड करना पड़ता है इस पेशन को आगे भी कुछ और इलाज की जरुवत है जैसे chemotherapy या फिर radiation therapy तो इस प्रकार से surgery, operation, chemotherapy and radiation therapy ये तीन मुख्य पहलू है इलाज के अजिस तरे के सापने बताया कि जो डागनेस उसमें नए इन्वेशन तो क्या उसी प्रकार से थाचर में भी नहीं तक का है इसमें एक बहुत ही इच्छी हो चुकिए था है बहुत है अधर इस दिख लगता है कि अगरध विए बैढेच्छीर च चुक था इंधसσι जब ड़जे सकाँ में कि अग करीज लिएकिछ के लिए कि onds amplitude भी ज्हाँ त्युर खेंटिन में लेग लिए थाख्यों से हमें 2001 कि लि केमो भी एड़ांस हो चुके हैं जिसके बज़े से हमें जो साधारान टॉक्सिटी होती थी वो कम हो हुई है इसके अलाब रडियेशन थेरपी में अच्छी खासी प्रगती होने के लिए से जो पुरानी रडियेशन थेरपी की तकनीक में तकलीफ होती थी उसको 60-70% तक कम त तकनीक के साथ पॉसिबल असर एक और सवाल कि अगर यह जो इनुवेशन हो है कितने परसेंट यह मतलब एफेक्टिव है इसके बारे हो जाना चाहूंगे उसको बहुत अच्छा सवाल है इस जो इनुवेशन से इसका मुख्या एड़ांटेज यह हुआ है कि बहुत बार य कि लिमिटेशन साइंस लिमिटेशन के वज़े से काफी तुमर का इलाज अपने आपे पॉसिबल नहीं हो था उसके लिए हमें एक तो बड़ी शेरों में बागना पढ़ना पढ़ना था लेकिन ऐसा अधीन नहीं हुआ है अभी हमारे पास सब तखनिक अपने शेर में उप है तो जो पहले तुमर अपरे नहीं शेहा एक ताजिए तो पहले टुमर को अपरेट नहीं हुआ सकते है अभी अपने लिए क कर सकते हैं बा 사 cringe помощ鐵िति कर अदेंग। सब्सक्राइशन थे सब्सक्राइब तर अगरे बड़ते हैं यह एक दोड़न देट है इसी मुद्धी को लेकर जन्जागरीती हो यह अम चाहते हैं, तो सबसे बहले तो मैं आप से जानना चाहते हो कि रडियाशन थेरपी क्या है और उसका उपियोग किस तरीकी सी आजाते हैं? तो एक बहुत बहुत इंपोर्टन बात मैं आप से सबसे शेर करना चाहूंगा रडियाशन ओंकोलोजी एक प्रांच क्या है तो एक तम सादरा अचा में से रेडियो थेरपी बोला जाता है तो रेडियो थेरपी के बारे में हमारी कम्यूनिटी में बहुत एक मिट्स या फिर रॉटन टीट्मेंट टेक्नीक है उससे पेशन वंचित रहता है जिसका रिजन रहता है पेशन की बीमारी सरज़री के बाद वापिस असकती है या फिर जो इलाज बिदा भी हो सकता है वो पेशन घराते नहीं है और उससे उनको तकलिफ हो के उनकी डेथ हो सकती है तो कर दो हो यह इस मिसकंसिप्शन का ओरीजन है यह कि लिए अगर हम संजे फिर्लिक का इलाज घा अगर हम संझे गया जैसे सीटी श्यानट या एक स्रेच एस चान करें लिगा है तो डियोशन थे एक से टीमेंट चर्ड होती है तो अगम आगर कोई रिजन नहीं दो दरिख पीरियों भीरियों का लाज राज वो गड़ा वोगरी से काफी रूप साथ रूप साथ की रीच्छी काफी नॉर्मल अब गड़ी नॉर्म की रेप्नी शारी लुकांगे रूप साथ अट नॉरी बाई थी बाई फिर भी वह एक्ट प्रिरों के लोगो की जुडे है अट चु इसे भुमारी कापी ट्रीटमें एक कुल स्टेंडर्ड बाना जाता था लेकिन विद तायम इन्विशन सुई कन्फर्मल टेक्निक साइब मतलब फोकॉस्ट्रीटमें साधर मच में फोकुस्ट्रीमें माने त्यूमर जा शरीर में तूमर हैं उतने ही एरिया में हम रेडियेशन दे सकते हैं और आजू-बाजू की जो नॉर्मल और उनको हम बचा सकते हैं तो इसे फोकॉस्ट्रीशन तरेपी बोली जाती है या साइंटिफिक टर्म में कन्फॉर्मल रेडियेशन तरेपी बोली जाती है इस प्रकार से 3D CRT, IMRT जो हम CT scan guidance में टीटमेंट कर सकते हैं अचुक और एक्टम एक्टम एक्टमें टीटमें जिसे बोल जाता है इस प्रकार का फोकॉस्ट्रीटमें हम कर सकते हैं अज की नई टेकनिक के दवारा इस प्रकार को झाता हैं आ एक उपलबधी हैं जिसे हम पहले जो सिप बड़ी शेर में प prawn। दी को चेह हुआज ङог इसे लिएम ही समय समय कर दोली बोली चाहिता अच्छा पहले ऐसा था कि अधर थेरीशन थेरीशन था क्लिमेटेशन था क्योंकि टेक्मिंट नहीं था तो जो अगर अंदर के रूप में बैठा हुआ है जिससे अधर रिडियेशन देने जाएंगी तो साधारां जो और उर्गन से उनको तकलीफ होगी तो हम जादा दोस न तो हम बड़ा थे लिए तुके है इसलिए जो भादान था थे तरित्मेंट नहीं होता था अभी उसके बहुत तरीके से अभी तेरीक में कारा है टीप सिते टुमर्स है लंग चांसर है ब्राइन ब्रह जो जो परेंशन नहीं करते थे तो इसलिए कि अगर आप जो पुड र कि यह स्टेप्स अबनाज के बात की वे इना आ डेयाशन गायो कि तया दुन कि परीजिह रोतर है भाऊ है जब हम वालले स्पेशना ध्रेंट खड़ागा ऑ्लज फेसे लिए डेल्य होगे सेंट लाहे सामना खर दडियाशन कि सीट्मेट में देमेन दोड Xin इसमें कोई जर्ग नहीं होताए नहीं तर्ट 10 मिनिट का इलाज रहता है अचे लिए श्य। वहवटी सिंपल तरीके से होता है तो जनरली यह एक लेटेस्ट रेडियेशन टेक्नीक है, जिसे हम साधारम बासन अदर समझे तो यह सर्जरी एसे नाम में आते हैं, लेकिन यह कोई सर्जरी नहीं है, अपरेशन नहीं है, यह अपरेशन जैसा जो एफेक्ट है तुमर को पिगलाने का हाई डोस रेडियेशन क करने योग्या नहीं रहता है यह फिर उपरेशन करने से रिस्क हो सकती है, उस तुमर को हम हाई डोस रेडियेशन के द्वारा उसको ट्रीटमेंट का सतते हैं, इसमें पिचुटरी तुमास, इदी मुमास, श्वानोमास, इमेंजियोमास, यह फिर जो एवेम्स रहता है, उ कि कोई अपरेशन नहीं है, बस ही डोस रेडियेशन है, इसके द्वारा हम इफेक्टि इलाज कर सकते हैं, इस चीज से लोग बहुत जादा डरते हैं, उसी के बहुत सारे उपवयोग है, काफी बेनिफिशली चीज है, जब साइंस नहीं पुछ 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 कि हम अचीज रहेशन आजे हैं, इस तररीका हम डायत हैं, इस तरीक के रिएक्सराइज करें जोंडने किमोटरपी आपू कि इन एक्सराइज कू जोडेंकें जोंगें विजो कि अधिए लग्यों पुछ छयं दरते हैं, कि एविव में आपके बहुत पारेशन का हैं, अप बताईए, सबसे पहले तो है कि डायेट, हमारी एक कम्यूनिटी में मिस्कंसेप्शन है कि अगर कोई पेशन बीमार जाता है तो उसको नारियल पानी ही देना है और पुछ नहीं देना है तो यह एक बहुत गलत चीज है हमें उसको जादा सभूता प्रोटीन युग तक डाये उससे ही आपको काफी में सकता है इंटरनेट पे बढ़ने में आपको डायेटिशन गाइड कर सकते हैं कि आपको कहा कापे किस चीजों से जादा प्रोटीन का इंटेक मिलेगा उसकी बॉड़ी में आपके रिकवरी के लिए काफी मदद होती है तो डायेट इंपोर्टेंट अब डायेटिक गराइट से जादा डायेट वोट फूद खाना है उसकी बॉड़ी कि टीजों पीना है नो दूसरी इंपोर्टेंट एगसरा इंपर्सों इस पार्ट का हुआ है उस मार्ट मेृ पार्त में तकलीब हो सकती उसकेर एग देट से असे बढ़रब से रिगुलर करें लिजहाते हुआई में इलाज बधने के बाँ चैन्स ही में इपर क्रेकरिश रएसम तेजंश टारけ 2021 ऩो हुग में ठांट पर चैन्स हमाने हैं करें 세ड़ तेक्षेज टार्ड़िजा सेजिज थ। इसमोगारी ज़ने करने के लू हो पती है उन्हें भी रिकवरी में कापी आसा नहीं हो अगरा आकरी सवाल आउसे कि हमारा जो कैंसर है उसकी देख बाल के लिए आप मतलब किस तरीके से मैसेज देंगे तो एक इंपोर्टेंट मैसेज कम्यूनिटी को हम देना चाहेंगे कि जनरली हम कैंसर से डरते लेकिन कैंसर के कार करें फल फ्रूट खाए और एक्सरसाइज करें मेडिटेशन करें इससे काफी रूप से आप कैंसर से बच सकते हैं अगर आप कोई समस्या है जिसे आपको लगता है कि डॉक्टर को दिखाना चाहें तो सही समय पे सही डॉक्टर के पर जाए उनका सला ले और वो जो आपको को अड़वाईस देंगें उसको सही समय पे इसका इंवेस्टिगेशन करें अगर बिंदान भी हो तो इसका बहुत प्रभावी रूप से इलाज पॉसिबल है सही समय पे सही स्टेश में चैंसर पूरी टरह से ठीक हो सकता है तो कैंसर कोई मौत का सेंटेंस नहीं है कैंसर ठ आपके चैंसर को ठीक करने के लिए पूरी सक्षम है तो गबरायनी चैंसर से हम जीच सकते हैं वदलब हम कैसे चैंसर से बचना काफी आसान है बच कुछ सिंपल स्टेप्स जिन्हें हमें फॉलो करना है कि प्रॉपर एक्साइस प्रॉपर डायेट साथ में जितनी भी ड्रॉप एडिक्टिव चीजे हैं उनका सेवन नहीं करना है और अगर आपको कुछ पेइन वगरे हो अगर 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 अरली डिटेक्शन करना ही जरूरी है हमारे लिए जो हमें बहुत हम करेगा और कैंसर से जंग भले ही मुश्किल हो पर यह बिल्कुल नामों के लिए जो लोग को लगता है तैंक्यू सो मच सर आपका इतना कीम्ती टाइब और बहुत सारी चीजे हमें ने अपिसोड में तब तक के लिए देखते रहें BCN News नमस्कार थेंक्यू